संसद भवन की सुरक्षा में सेंध लगाने के पीछे मास्टरमाइंड ललित झा ने दिल्ली पुलिस को सरेंडर तो कर दिया है, लेकिन सरेंडर से पहले उसने कई साजिश को अंजाम दिया है। इस साजिश के तहत उसने दिल्ली आने से पहले उसने चारों आरोपियों के मोबाइल फोन को वहीं नष्ट कर दिया। पुलिस को शक है कि जांच को भटकाने के लिए उसने ऐसा किया है। उत्तर प्रदेश में शुक्रवार को बड़ा सड़क हादसा हुआ है। यहाँ यात्रियों से भरी रोडवेज बस हादसे का शिकार हो गई है। नेशनल हाईवे 730 पर लौकवा के बस पुल की रेलिंग तोड़कर पलट गई। इस हादसे में चालक और परिचालक को गंभीर चोटें आई है। वहीं घायल यात्रियों को भी अस्पताल में भर्ती कराया गया है। बता दें कि बस कैसरबाग लखनऊ से बढ़नी जा रही थी। ओमान के सुल्तान हैथम बिन तारिक भारत की तीन दिवसीय राजकीय यात्रा पर आज नई दिल्ली पहुंचेंगे। विदेश मंत्रालय के मुताबिक ओमान के राष्ट्राध्यक्ष के साथ वरिष्ठ मंत्रियों और अधिकारियों का उच्च स्तरीय प्रतिनिधिमंडल भी भारत दौरे पर आएगा। ओमान के सुल्तान की भारत की पहली राजकीय यात्रा है, जो भारत और ओमान के बीच राजनयिक संबंधों में नए आयाम को दर्शाती है। विदेश मंत्रालय ने बताया कि नई दिल्ली पहुंचने पर ओमान के सुल्तान से विदेश मंत्री एस जयशंकर भी मुलाकात करेंगे। श्रीराम एयरपोर्ट को उड़ान की घोषणा के पहले ही सुरक्षा के सख्त घेरे में ले लिया गया। आम लोगों का प्रवेश प्रतिबंधित कर दिया गया। मुख्य गेट के साथ अन्य स्थानों पर फोर्स की तैनाती कर दी गई। एयरपोर्ट के अंदर के साथ ही बाहर भी काम तेज हो गया है। लाल सिंह चड्ढा की असफलता के बाद आमिर खान ब्रेक पर चल रहे हैं। एक्टर ने एक्टिंग से दूरी बनाई हुई है। हालांकि उनके प्रोडक्शन का काम जारी है। अब एक साल के ब्रेक के बाद आमिर खान शूटिंग पर वापसी करने जा रहे हैं। आमिर खान जनवरी से अपने अगले प्रोजेक्ट की शूटिंग शुरू करने वाले हैं। और ऐसी डेली न्यूज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबाएं।